गाइस मेरा नाम है shubham टेम्बुरकर और आज से हमारा स्टार्ट होने वाला लेक्चर नंबर सिक्स ठीक है? मतलब आज हमारा लेक्चर नंबर सिक्स है। इससे पहले हमारे पाँच लेक्चर हो गए हैं, अगर नहीं देखा होगा तो जाके देख लीजिए। तो आज क्या पढ़ने वाले हैं हम? आज हम देखेंगे रिमेनिंग पार्ट। हम कल ने कल हमने कर लिया था कितना कि what is your pyramid of number. तो हमारे बचे थे पिरामिड ऑफ बायोमास और पिरामिड ऑफ एनर्जी, तो उसको कर, कर लेंगे। पर उससे पहले कुछ चीज़ें हैं। चीज़ें कौन सी है कि जितना भी हमारा आज तक के हुआ है उसको थोड़ा सा हल्का सा एक रिवाइज कर लेते हैं। तो हमने बोला था कि हम इन्वायरमेंट पढ़ेंगे और इन्वायरमेंट को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था, ठीक है। तो पहला था हमारा ecology and ecosystem, ecology and ecosystem. फिर हम करेंगे आपका बायोडाइवर्सिटी वाला पार्ट, बायोडाइवर्सिटी, और बायोडाइवर्सिटी के बाद हम करेंगे आपका क्लाइमेट चेंज, ठीक है। तो फिर हमने स्टार्ट किया था आपका इकोलॉजी एंड इकोसिस्टम, और इकोलॉजी और इकोसिस्टम में हमने देखा था कि क्या होते हैं उसमें ऑर्गेनाइजेशंस, ठीक है। तो पहली पहला होता है हमारा इंडिविजुअल, इंडिविजुअल, और इंडिविजुअल को फिर हमने सॉरी पहले देख लेते हैं, इंडिविजुअल से फिर आते हैं आपकी पॉपुलेशन, पॉपुलेशन, और पॉपुलेशन से फिर आपका कम्युनिटी, कम्युनिटी, और कम्युनिटी से फिर बनेगा आपका इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के बाद आपका बायोम, बायोम, और बायोम के बाद देखेंगे आपका बायोस्फीयर। तो हमने देख लिया था इंडिविजुअल, इंडिविजुअल में देखा था हमने स्पीसीज, राइट। तो स्पीसीज, स्पीसीज को हमने पांच पार्ट में डिवाइड किया था। पहली थी हमारी नेटिव, नॉन नेटिव, नेटिव और नॉन नेटिव। फिर हमने देखा था कि क्या होती है आपकी कीस्टोन स्पीसीज, कीस्टोन स्पीसीज। फिर हमने देखा कीस्टोन स्पीसीज के बाद कि क्या होती है आपकी एंडेमिक स्पीसीज, एंडेमिक स्पीसीज। और हमने डिफरेंट भी जान लिया था कि क्या होता है एंडेमिक, पैंडेमिक और एपिडेमिक, ठीक है। फिर एंडेमिक के बाद आती है आपकी इंडिकेटर स्पीसीज, इंडिकेटर स्पीसीज, और इंडिकेटर स्पीसीज के बाद आती है आपकी फ्लैगशिप, फ्लैगशिप स्पीसीज। तो स्पीसीज कर लिया था, और स्पीसीज के बाद तो हमारा क्या बचा था आपका पॉपुलेशन। तो पॉपुलेशन क्या होता है? Population is nothing but the group of same species, और community it is nothing but the group of different species. फिर कम्युनिटी के बाद आ गए थे हम आपके इकोसिस्टम पे।
तो इकोसिस्टम इको सिस्टम तो इकोसिस्टम क्या होता है? हमने देखा था कि it is nothing but the interaction between biotic and abiotic component. फिर हमने क्या देखा था? Interaction interaction between biotic and abiotic. तो फिर हमने इंटरेक्शन को डिफाइन किया था दो टाइप के, पहला था पॉजिटिव, सेकंड थे हमारे निगेटिव इंटरेक्शन। तो दो स्पीसीज में होगा, इसलिए हम किसको कैसे असाइन करेंगे, मान लो ये वन स्पीसीज है, ये सेकंड स्पीसीज है, इसको अगर हार्म हो रहा है, एक मिनट, अगर मान लो इसको हार्म हो रहा है तो इसको असाइन करेंगे माइनस, और इसको फ़ायदा हो रहा है तो ये हो जाएगा प्लस। अगर इसको फ़ायदा हो रहा है, इसको भी फ़ायदा हो रहा है दोनों, तो वो प्लस हो जाएगा। अगर इसको फ़ायदा हो रहा है और इसका, इसको ना ही तो नुकसान हो रहा है ना ही तो इसको फिर फ़ायदा हुआ। तो ऐसे हमने पाँच छः टाइप देखे थे इंटरेक्शन के, और हमने फिर उनको नेम भी असाइन किए थे कि क्या होते हैं आपके अमेंसलिज्म, कमेंसलिज्म, प्रेडेशन, पैरासिटिज्म, है ना, म्यूचुअलिज्म, सिम्बायोटिक एसोसिएशन, ये तो हमने कर लिया। बस मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ कि हमने क्या क्या किया है और अभी क्या क्या करने वाले हैं, ठीक है। तो इकोसिस्टम में हमने इंटरेक्शन देख लिया, फिर इंटरेक्शन में देखा था हमने बायोटिक बायोटिक और अबायोटिक के बीच में, है ना। तो फिर हमने अबायोटिक अबायोटिक कंपोनेंट देखे थे और उसका आपके इकोसिस्टम पर होने वाला जो इम्पैक्ट है वो देखा था कि अगर लाइट कम होगा तो क्या होगा, सनलाइट पानी के नीचे कितने मीटर तक के जाता है, बस वो देखा। फिर क्या होता है आपके डेड जोन, सबसे बड़ा डेड जोन कहाँ पे बना, ये सभी चीज़ें उसी में आ गया आपके अबायोटिक फैक्टर में। फिर देखा था हमने ह्यूमिडिटी, और ह्यूमिडिटी से फिर आपका वेजिटेशन कैसे डिफाइन होता है वो भी देख लिया था हमने, है ना। तो ये जब हम बायोम्स में पढ़ेंगे ये सब चीज़ें, तो ये सब चीज़ें बायोम्स में और डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो हमारा बायोम्स कब आने वाला है देख लो, इकोसिस्टम के तुरंत बाद ही हमारा बायोम्स है। तो जब बायोम्स पढ़ेंगे तो बायोम्स में हम उसको और डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये इतना तो हमने कर लिया था। फिर हमने देखा था कि बायोटिक, और फिर बायोटिक में हमने क्या देखा था कि क्या होते हैं, जितने भी लिविंग थिंग्स होते हैं वो बायोटिक कंपोनेंट हो जाएंगे। फिर हम आप चल हमने कल चालू किया था आपके फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम, ठीक है, फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम। तो फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम में क्या क्या आएगा हम देखने वाले थे उसका कि पहला एनर्जी फ्लो, मतलब एनर्जी इकोसिस्टम में फ्लो कैसे करती है। तो इसको फिर हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया। तो फर्स्ट है हमारा एक मिनट। फर्स्ट हमारा फूड चेन, फिर हमने देखा था कि क्या होता है आपका फूड चेन। सेकंड है हमारा फूड वेब, और हमने ये भी देखा था कि फूड वेब में ज़्यादा अल्टरनेटिव्स मिलते हैं या फिर फूड चेन में ज़्यादा अल्टरनेटिव्स मिलते हैं, ठीक है, इतना क्लियर है। फिर हमारा थर्ड है पिरामिड, और इस पिरामिड को हमने तीन पार्ट में फिर से डिवाइड किया। तो पहला था हमारा पिरामिड ऑफ नंबर्स, सेकंड है हमारा पिरामिड ऑफ बायोमास, ले लेते हैं सेकंड में, और फिर थर्ड है हमारा पिरामिड ऑफ एनर्जी। और पिरामिड ऑफ नंबर्स में हमने दो जगह तीन पिरामिड देखे थे ना, तो मतलब तीन तो थे पर उसको हमने बस दो इसमें डिवाइड किया था। पहला था हमारा लैंड के ऊपर कैसा होगा पिरामिड वो देखा था, और हमारी वाटर बॉडीज में कैसा होगा हमारा पिरामिड वो देखा था। इतना क्लियर है, कोई इशू नहीं। तो अभी चलते हैं आगे। तो हमारा क्या हो गया, पिरामिड ऑफ नंबर हो गया। हमने देखा था कि स्पिंडल शेप का बनेगा, इन्वर्टेड का बनेगा और अपराइट कहाँ पे बनेगा। और इसके लिए हमने एग्जाम्पल लिए थे आपके लैंड वाला फूड चेन के बारे में, फिर हमने देखा था आपका tree as a food chain, और फिर हमने देखा क्या आपका एक्वेटिक फूड चेन में। तो अभी देखते हैं आगे कि आगे चीज़ें कैसे प्रोग्रेस हो रही है। तो पिरामिड ऑफ नंबर तो हमने देख लिया, अभी पिरामिड ऑफ बायोमास समझो कि पिरामिड ऑफ बायोमास क्या होता है। इसको रफ कर देता हूँ मैं। ये एक होलिस्टिक आइडिया समझ लो कि हमें क्या क्या करना है और हमने क्या क्या कर लिया है, ठीक है। ये आपका पूरा कोर्स होगा और इसी लाइन पर हम आगे आगे बढ़ते जाएंगे। तो पिरामिड ऑफ बायोमास, तो बायोमास में हम ड्राई वेट लेंगे इनका, ठीक है। बस एक लाइन याद रख लो कि बायो, हम पिरामिड ऑफ बायोमास में क्या लेते हैं, उनका ड्राई वेट। बस नेरोलैक पेंट वगैरह खरीद लो, दीवार पे ऐसा लिख दो कि we are gonna take a dry weight only. So biomass क्या होता है, उनका वेट समझ लो। तो अगर मैं जितने भी पेड़ हैं, ठीक है, इन सभी पेड़ का वेट ड्राई वेट कैलकुलेट करूं, ठीक है, लैंड के ऊपर की बात कर रहा हूँ, तो पेड़ क्यों ले रहे, क्योंकि पेड़ होते हैं हमारे प्राइमरी प्रोड्यूसर्स। तो अगर मैं जितने भी प्रोड्यूसर्स का वेट लूँगा, और प्रोड्यूसर्स हमारे कहाँ पे होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं हमारे ट्रॉपिक लेवल में सबसे नीचे। ये हमारे ट्रॉपिक, ये हमारे पिरामिड, ये हमारे trophic levels one two three four five six five land पे चार से पाँच होते हैं, देखा था हमने कल। और एक्वाटिक में छः से सात पॉसिबल है। और ये क्यों होता है, क्योंकि एनर्जी फ्लो के कारण होता है। तो आगे देख लो, तो हमारे जितने भी पेड़ है इनका अगर मैं मास कैलकुलेट करूँ और जितने भी ये उसके ऊपर प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी कंज्यूमर, इनका वेट अगर कैलकुलेट करो ना तो इनका वेट सबसे ज़्यादा होगा। तो अगर नंबर में ज़्यादा इनका वेट ज़्यादा है तो इनका बेस कैसे बनेगा, ब्रॉड बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो, इनका वेट अगर कैलकुलेट करूँगा तो इनका वेट सबसे ज़्यादा आएगा। देख रहे हो ना, क्योंकि ये एक पेड़ कितना बड़ा होता है और कितने सारे पेड़ है, तो एक पेड़ का वेट कितना होगा, ठीक है। अगर आदमी उनको खा रहे या फिर बकरी उनके पत्ते भी खा रही है तो वो क्या हो गई, कंज्यूमर होगी। और बकरियां ज़्यादा है होगी क्या, नहीं होगी एज कंपेयर टू पेड़, ठीक है। तो फिर अगर से हम प्राइमरी कंज्यूमर के बारे में बात करेंगे तो उनका नंबर और कम होगा, सेकेंडरी में उनका वेट और कम होगा, और टाइगर कितने हो गए दुनिया में, बहुत कम, तो उनका तो ऑलरेडी नंबर भी कम है तो उनका वेट भी कम आएगा। तो ये कैसा पिरामिड बन रहा है हमारा, अपराइट पिरामिड, ठीक है। तो एक जैसा हमने कल एक लाइन लिखा था किसके बारे में, pyramid of number in aquatic ecosystem में, तो वैसे ही एक लाइन लिख लो हमारे पिरामिड ऑफ बायोमास के बारे में, किसके लिए, लैंड के लिए। The pyramid of biomass in grassland ecosystem, या फिर उसको लिख सकते हैं हम grazing food chain, is always upright. कल ऑलवेज अपराइट वाली चीज़ हमने किसके लिए लिखी थी, हमने लिखी थी आपके एक्वाटिक इकोसिस्टम के लिए। तो वही लाइन सेम रिपीट करना है, पर किसका नाम आएगा अभी, नाम आएगा आपके ग्रेजिंग फूड चेन का। पक्का लिख लिया। अगर मैं बात करूँ अभी, हमने क्या देखा था कल कि यहाँ पे बहुत सारे फाइटोप्लैंक्टन होते हैं और ये फाइटोप्लैंक्टन नंबर्स में बहुत ज़्यादा होता है, पर इनका वेट बहुत निग्लिजिबल होता है। फिर यहाँ पे आती है मछलियाँ, ये समझ लो मछलियाँ। फिर यहाँ पे आता है आपका बड़ी मछली खाने वाली इनको, ठीक है, समझ लो। फिर यहाँ पे आती है आपकी वेल या फिर शार्क, वेल शार्क ऐसा कुछ पकड़ लो। तो अगर आप कंपैरिजन करोगे फाइटोप्लैंक्टन का, तो फाइटोप्लैंक्टन तो माइक्रोस्कोपिकली स्मॉल होते हैं, तो इनका वेट कैसे होगा, वेट भी बहुत कम होगा, ठीक है। कंपेयर करेंगे हम मछली, इन मछलियों का वेट, तो इनका तो इनसे तो कम ही होगा, ठीक है। और एक वेल को अगर हम कंपेयर करेंगे तो वेल का वेट कितना होता है, समझ रहे? तो आपकी एक्वेटिक इकोसिस्टम में, एक्वेटिक इकोसिस्टम में मान लो ये क्या है आपके फाइटोप्लैंक्टन, फिर आपकी छोटी मछलियाँ, फिर उससे भी बड़ी मछलियाँ, और यहाँ पे आ गई आपकी वेल। तो ये कैसा बन रहा है, इन्वर्टेड।
क्लियर है? तो अगर मैं वेट को कंपैरिजन करूंगा एक्वाटिक इकोसिस्टम में तो वो आएगा इन्वर्टेड, ठीक है, समझ रहे हो। और अगर नंबर को कंपेयर करूंगा तो वो आ जाएगा अपराइट। तो ये डिफरेंस होता है आपके इन्वर्टेड और अपराइट पिरामिड में। और बस आपको ध्यान में रखना है कि कौन सी फूड चेन में कैसे पिरामिड बनेगा, कहाँ पे अपराइट बनेगा और कहाँ पे आपका इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया, अभी इसकी थोड़ी सी थ्योरी समझ लो। ये आपके पास उसकी थ्योरी। तो pyramid of biomass, for the pyramid of biomass dry weight is considered, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। Pyramid of biomass on terrestrial ecosystem is always upright. ये एक नोट बना के लिख लो, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम या फिर उसी को हम कहते हैं आपकी ग्रेजिंग फूड चेन, जिसमें क्या होगा आपका ऑलवेज अपराइट, ऑलवेज अपराइट, इसको हाईलाइट कर लो, always upright, because the weight of producer है, ठीक है, the weight of producer is greater than that of the primary consumer and so on, ठीक है। मतलब जैसे भी आपके सक्सेसिव ट्रॉपिक्स होंगे उनके ऊपर कैसा होता जाएगा, आपका जो वेट है वो कम होता जाएगा। As we go up 90% of biomass is lost at each trophic level, ठीक है, वैसे उतना काम का नहीं है। Most of biomass of lower trophic level is not eaten and become input to the decomposers. तो हमने क्या देखा था कि जो पेड़ है, पेड़ को सिर्फ पेड़, पेड़ खाएगी क्या बकरियां? नहीं खाएगी ना, पेड़ के पत्ते खाएगी, तो पेड़ तो वैसा ही बचा रहेगा, ठीक है। तो अगर मान लो पेड़ कट भी गया तो वहीं पे गिरेगा और उसको भी कोई नहीं खाएगा, कोई खाएगा क्या नहीं। तो मोस्ट ऑफ द पार्ट पेड़ का किस में होगा, ट्रंक में होगा, most of the biomass trunk में होगा, तो वो ट्रंक तो वहीं पे सूख जाएगा, मतलब वो, वो किसको खाएंगे फिर। अगर हमने क्या देखा था डेड और डेड मैटर होगा तो वो इसमें कौन सी फूड चेन चालू हो जाती है आपकी, सैप्रोट्रॉफिक, है ना, डेट्रिटस। तो डेट्रिटस क्या करेंगे, जो डेड मैटर है उसको खाएंगे, ठीक है। तो ये बस वही लिखा है कि most of the biomass of lower trophic level is not eaten and become input for decomposers. Not all the biomass is consumed by organism is converted into tissue, but it is stored और यूटिलाइज्ड, है ना। तो सभी तो टिश्यू में नहीं होता, कुछ फैट में कन्वर्ट होगा, ऐसा कुछ बोला है, ठीक है। तो ये एनर्जी का है, इतना डिटेल्स में मत जाओ, बस मैंने आपके लिए डाला है ताकि अगर कुछ हल्का सा क्वेश्चन घूम जाए तो बस आप थोड़ा सा उसको सही कर लो।
तो pyramid of biomass in aquatic ecosystem is always inverted, इसको भी नेरोलैक पेंट से लिख लेना, ठीक है। तो ये नेरोलैक पेंट वाली जो डायलॉग है ये है सिद्धार्थ सर की, ठीक है, ये मेरी नहीं है। अगर कॉपीराइट डालना होगा तो मुझ पे मत डालो, तो कॉपीराइट अगर डालना होगा तो मत डालो, क्योंकि मैंने अभी बता दिया उनका नाम। तो as producer are phytoplankton having negligible weight, जैसे कि हमने देख लिया कि फाइटोप्लैंक्टन का वेट कैसा होता है, निग्लिजिबल ही होता है, and hence pyramid become inverted. कहीं होता है, कैसे होता है, मैंने तो आपको तो बता दिया था। तो जो हमारे फंक्शंस थे इकोसिस्टम के फंक्शंस, उसमें हमने पहला देखा आपका एनर्जी फ्लो। एनर्जी फ्लो में हमने देखा आपके इसको तीन इसमें डिवाइड किया। पहला है आपका फूड चेन, फूड चेन, फिर है आपका फूड वेब, और हमारा थर्ड था आपका पिरामिड। उसमें हमने pyramid of number, pyramid of energy और पिरामिड ऑफ बायोमास देख लिया, ठीक है। अभी हमारा सेकंड है फंक्शन, सेकंड फंक्शन जिसको हम कहेंगे आपका इकोलॉजिकल सक्सेशन। इकोलॉजिकल सक्सेशन, तो इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या होता है इसको देख लेते हैं थोड़ा सा, बहुत फास्ट देखेंगे ताकि आपके ऊपर एक थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग बन जाए। तो देख लो, अच्छा हम क्या देखने वाले थे, ecological succession, sorry sorry sorry. तो समझ लो इनिशियल ईयर्स में, अ, यहाँ पे एक बैरन लैंड है, ठीक है, यहाँ पे बहुत बड़ी चट्टाने हैं, चट्टाने चट्टाने, ठीक है। तो, अ, कुछ समय बाद यहाँ पे क्या आएंगे आपकी मॉस और छोटी छोटी ग्रास आएंगी। ये मॉस होगी, ये मॉस क्या करेंगी, इस रॉक को थोड़ा सा ब्रेक करेगी। जब हल्का सा और ब्रेक हो जाएगा, ये ग्राउंड तैयार होगा किसके लिए, जो बड़ी ग्रास है उनके लिए। तो यहाँ पे फिर थोड़ी सी बड़ी ग्रास उगना स्टार्ट होगी जो कि इसको फर्दर ब्रेक करेगी, ठीक है। ये थोड़ी सी छोटी ग्रास। फिर यहाँ पे उगेंगे आपकी श्रब्स, क्यों, क्योंकि मिट्टी क्या हो गई है, थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये फिर क्या करेंगे श्रब्स, इसको फर्दर डीपन करेंगे आपकी सॉइल को, मतलब रॉक को ब्रेक करेंगे, जिससे क्या होगा, सॉइल का डेवलपमेंट। तो यहाँ अगर ज़्यादा और हो रहा है इनके कारण, तो यहाँ पे थोड़े से बड़े पेड़ उगेंगे, छोटे से, है ना। ये फर्दर क्या करेंगे, आपके ग्राउंड को ब्रेक करेंगे और सॉइल को फॉर्म करेंगे, जिससे क्या होगा, फिर आपके आएंगे बड़े पेड़ और बड़े पेड़, है ना। बड़े पेड़ के लिए जगह ही नहीं है, तो बड़े पेड़ आएंगे तो वो क्या करेंगे, उनके रूट से और ग्राउंड को ग्राउंड में और डीप जाएँगे, जिससे क्या होगा कि फर्दर रॉक का ब्रेक होगा और सॉइल का फॉर्मेशन होगा। तो ये जो सक्सेशन देख रहे हो, यही है आपका इकोलॉजिकल सक्सेशन। तो इकोलॉजिकल सक्सेशन में सबसे पहले क्या आएँगे आपके मॉस, ठीक है। तो अभी इनको मैं दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा हूँ। ये एक लाइन आएगी आपकी यहाँ से, कलर चेंज कर लेते हैं। तो ये लाइन आ गई आपकी एक, और यहाँ से मैं गिरा देता हूँ आपकी दूसरी लाइन, यहाँ से गिरा देता हूँ, सॉरी, और यहाँ से आपकी आ गई दूसरी लाइन। तो समझो क्या हो रहा है, ये जो है ये वाली यहाँ तक, इसको हम कहते हैं आपका प्राइमरी, है ना, प्राइमरी कम्युनिटी जो पहले आ गई। जो सेकंड वाली है इन कम्युनिटी को कहेंगे, कम्युनिटी के बाद नाम कर रहे हैं क्योंकि it is a group of different species, तो इसको हम कहेंगे आपकी सेरल कम्युनिटी। और सेरल कम्युनिटी के बाद जो बड़े बड़े पेड़ दिख रहे हैं आपको, उनको हम कहेंगे आपकी क्लाइमैक्स कम्युनिटी, क्लाइमैक्स कम्युनिटी, ठीक है। तो प्राइ जो आपकी ये प्राइमरी कम्युनिटी है ना, इसको पायोनियर कम्युनिटी भी बोलते हैं। तो ये अच्छा वर्ड है पायोनियर, मतलब जो सबसे पहले आ गई, इनको हम कहेंगे आपकी पायोनियर कम्युनिटी। पायोनियर कम्युनिटी के बाद आएगी सेरल कम्युनिटी, और सेरल कम्युनिटी के बाद आपकी क्लाइमैक्स कम्युनिटी, ठीक है। ये होता है आपका इकोलॉजिकल सक्सेशन। और ये जो सक्सेशन देखने को मिल रहा है, इसको हम कहते हैं आपका प्राइमरी सक्सेशन। ये कौन सा सक्सेशन है? प्राइमरी। ये है आपका प्राइमरी सक्सेशन। और ये होता है सेकेंडरी सक्सेशन। मान लो अभी ये जंगल बन गया एक नंबर, ये क्लाइमेक्स कम्युनिटी के जंगल बहुत बड़े बड़े ट्री बन गए, ठीक है। तो यहाँ से हमें जो ये टाइम लगा ना, ये बड़े पेड़ होने के लिए, इसको बहुत सालों का समय लग गया है, ठीक है। बहुत सालों का मतलब बहुत सालों का मतलब ये इवॉल्व हो रहे। तो पायोनियर कम्युनिटी आएँगी, वो पहले क्या करेंगी, ग्राउंड को ब्रेक करेंगी, जो जितना भी स्टोन होगा उनको ब्रेक करेंगी, सॉइल का फॉर्मेशन होगा। उसके बाद उससे हल्की सी थोड़ी और बड़ी स्पीसीज आएँगी, वो फर्दर डीप ग्राउंड को क्या करेगी, ब्रेक करेगी, जिससे फिर से सॉइल का फॉर्मेशन होगा। फिर उसके बाद सर्व्स वगैरह आएँगे, फिर वो फर्दर उसको डीप ब्रेक करेंगे और फिर से सॉइल का फॉर्मेशन होगा, उसके बाद आएँगी फिर आपकी क्लाइमैक्स कम्युनिटी। तो पहले पायोनियर कम्युनिटी जो बीच में होती है उनको बोलते हैं आपकी सेरल कम्युनिटी, और फिर लास्ट में जो आती है आपकी उनको कहते हैं आपकी क्लाइमेक्स कम्युनिटी। तो ये जो इकोलॉजिकल सक्सेशन है, जिसको इसको हम क्या बोलते हैं आपका प्राइमरी इकोलॉजिकल सक्सेशन। और प्राइमरी इकोलॉजिकल सक्सेशन होने के लिए बहुत सालों का समय लगता है ना, ऐसा नहीं होगा कि मतलब अभी आपने, अभी आपकी एक स्टोन है, स्टोन के ऊपर आपका मॉस आ गया और स्टोन के ऊपर भी, भी क्या हो गया कि मॉस ने पूरा उसको ब्रेक कर दिया ग्राउंड को और वहाँ पे सॉइल का फॉर्मेशन हुआ और बस दूसरे दिन वहाँ पे बहुत बड़ा पेड़। ऐसा होगा क्या? नहीं। तो जो आपका प्राइमरी सक्सेशन है तो उसके लिए बहुत टाइम लगता है। बस जान लो कि इसके लिए बहुत टाइम लगता है क्योंकि आपको बहुत सारे काम है। आपको स्टोन को ब्रेक करना है, आपको सॉइल का फॉर्मेशन करना है, फिर आपको न्यूट्रिशन भी चाहिए, है ना। तो ये बस एक प्रोसेस है, बहुत लंबी प्रोसेस है, इसको बोलते हैं हम आपका प्राइमरी सक्सेशन। तो प्राइमरी सक्सेशन के लिए टाइम भी लगता है बहुत, ठीक है। अभी मान लो ये जो जंगल आपका क्रिएट हो गया, इसको क्या कहेंगे आपका क्लाइमेक्स कम्युनिटी, है ना। तो मान लो ये जंगल आपका अभी डिस्ट्रॉय हो गया, डिस्ट्रॉय का मतलब कुछ फायर लग गई, तो फायर के कारण क्या हो गया, पूरे जितने भी आपके ये है, जितने भी आपकी स्पीसीज है वो जल के खाक हो गई। तो अभी जो सक्सेशन होगा, मतलब अभी इसके बाद, मतलब पूरा डिस्ट्रॉय होने के बाद जो अभी पेड़ उगेंगे उसको हम कहेंगे आपका सेकेंडरी सक्सेशन। और सेकेंडरी सक्सेशन क्या होगा, फास्ट होगा। जैसे कि हमने देखा था कि जब ग्रासेस की सीड्स होते हैं वो क्या होती है, फायर रेजिस्टेंट, ठीक है। अगर वो फायर रेजिस्टेंट है तो वो क्या करेगी, वहीं पर रहेगी, और अगर वहीं पर रहेगी तो जब बारिश आई तो फिर से फिर उगेंगी, तो उनको उगने के लिए कुछ टाइम लग रहा है क्या, नहीं लग रहा है, ठीक है। तो ये हुआ था आपका सेकेंडरी सक्सेशन, और प्राइमरी सक्सेशन तो हमने देख लिया। तो प्राइमरी और सेकेंडरी सक्सेशन में यही डिफरेंस है कि प्राइमरी सक्सेशन को बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और सेकेंडरी सक्सेशन को वो क्विक होता है, ठीक है। तो अभी इसको देख लेते हैं, ये देखिए इकोलॉजिकल सक्सेशन, और इकोलॉजिकल सक्सेशन में आपका ecological succession process by which community of plant and animal are over a period of time replaced in a series of simple pioneer community to multicellular complex community. तो हमने क्या देखा था, पहले मॉस आई और मॉस के बाद फिर आए आपके बड़े-बड़े ट्री, ठीक है। तो सिंपल पायोनियर कम्युनिटी में कौन आएंगे आपके मॉस वगैरह, और मल्टी सेलुलर कॉम्प्लेक्स कम्युनिटी मतलब बड़े-बड़े ट्रीज, ओक्स वगैरह जितने भी है, ठीक है। The initial species to come in area known as pioneer community, जैसे कि हमने इनके बारे में बात कर ली। To make ground ready for the subsequent seral community. तो पायोनियर कम्युनिटी क्या करती है, एक ग्राउंड प्रोवाइड करती है, किसके लिए, सेरल कम्युनिटी के लिए, ताकि वो क्या हो सके, वहाँ पे डेवलप्ड हो सके। और सेमल, सेरल कम्युनिटी किसके लिए बनाएगी फिर, वो क्लाइमैक्स कम्युनिटी, ठीक है। तो pioneer community To make ground ready for a subsequent seral and climax community. Pioneer community में कौन आएंगे आपके? मॉस, लाइकन और फंगस, बैक्टीरियाज भी आएंगे, ठीक है। और सेरल कम्युनिटी में कौन आएगा? सेरल कम्युनिटी में आपकी ग्रासेस, शर्ब्स, हर्ब्स। तो शर्ब्स में और हर्ब्स में क्या डिफरेंट होता है उसको देख लेना, ठीक है। फिर आती है आपकी क्लाइमैक्स कम्युनिटी, जो होती है आपके बड़े बड़े ट्रीज। और इकोलॉजी का जो टर्म दिया था वो दिया था सर आर्थर ट्रांसले ने, ट्रांसलेट नहीं है, ठीक है, ये ट्रांसले, सर आर्थर ट्रांसले। तो यहाँ पे आपके आगे इकोलॉजिकल सक्सेशन के पिक्चर देखो। पहले क्या आ रहा है आपके, वीड आ रही है, ठीक है, छोटी छोटी वीड। या ये पिक्चर एकदम मार्क नहीं है पर फिर भी समझने के लिए समझ लो। मान लो ये लाइकन है आपका इतना सारा, इसको हम क्या कहेंगे आपका पायोनियर। ये छोटे छोटे शर्ब्स है, शर्ब्स, हर्ब्स, ये आपकी सेरल कम्युनिटी, और ये जो है ये है आपकी क्लाइमैक्स कम्युनिटी, ठीक है। स्क्रीन एडजस्ट, हाँ, तो अभी देखते हैं आगे। The earliest community to colonize the area known as pioneer community, हमने तो ये देख लिया। Pioneer community are generally unicellular, simple and helps in breaking the rock formation. Breaking the rock किसके लिए? For formation of soil. And they start ecological succession. तो इकोलॉजिकल सक्सेशन स्टार्ट कौन करता है? तो आपकी पायोनियर कम्युनिटी, ये बस ध्यान में रख लेना। और pioneer community helps in enriching the soil with nutrient, increasing the source of ground water and cushioning the ground. तो फिर pioneer community is replaced by seral community, जो कि हमने देख लिया, which through their root system will enrich the soil by mixing the nutrient and और ऐड करेंगे ह्यूमस। तो ह्यूमस क्या होता है, बस हम तो देख लिया था आपके डेट्रिटस फूड चेन में कि ह्यूमस कैसे फॉर्म होता है और ह्यूमिफिकेशन में कौन सबसे ज़्यादा हेल्प करता है, ठीक है। तो ह्यूमस ऐड होने से क्या होगा, आपकी सॉइल की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी and that increase the complexity of the food web. Ecological, ecological niche, तो क्या होता है इकोलॉजिकल निशे, वो हम आगे देखने वाले, पर एक टर्म याद में रखो, माइंड में रखो कि इकोलॉजिकल निशे में देखना है। तो ecological niche start developing leading to the final stage of succession, जिसको हम कहते हैं आपकी क्लाइमैक्स कम्युनिटी, ठीक है। At the, as the succession occurs, complexity in term of niche, ये निशे है, ठीक है, Niche. The complexity in terms of niche, food web, biodiversity keep on increasing. ठीक है। In the tropic the mountain shows the succession of vegetation. तो जितने भी ट्रॉपिक्स हैं हमारे, वहाँ पे जो माउंटेन है वो वेजिटेशन का सक्सेशन शो करते हैं। अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे कि आपके इंडिया में, मतलब हमारी इंडिया में कौन सी कौन सी जगह पे कौन सा कौन सा सक्सेशन हमें देखने को मिलेगा। तो सक्सेशन ऑफ वेजिटेशन क्या होता है देख लो। This found in both eastern and western Himalaya, not in north and southern Himalaya. ठीक है, ये लाइन रट लो। Major protected area so in the succession of vegetation are, तो पहले हमारे पास नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व जो कि है उत्तराखंड में, फिर एक कांचनजंगा जो कि है सिक्किम में, फिर है हमारे पास नेओरा वैली जो कि है वेस्ट बंगाल में, और फिर नामडाफा, नामडाफा है मिसमी हिल अरुणाचल प्रदेश में, फिर है हमारे पास दिहांग दिबांग बायोस्फीयर रिजर्व, ये भी है अरुणाचल प्रदेश में। All are tropical deciduous to tundra. तो यहाँ पे जो सक्सेशन हमें देखने को मिलेगा वो कैसा है आपका, ट्रॉपिकल से लेकर टुंड्रा तक। तो जब हम बायोम्स करेंगे, अभी के लिए फिलहाल आप बस ये थोड़ी सी चीज़ें ध्यान में रखो कि कौन सी जगह पे कौन सा आपको सक्सेशन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो बाकी जो सभी है, मान लो आपका ये कहाँ गए सभी, एक मिनट, हाँ यहाँ से इसको थोड़ा सा मैं रफ कर देता हूँ ताकि क्लियर दिख सके। ठीक है, तो जो सभी है, सभी सभी में हमें क्या देखने को मिलेगा, ट्रॉपिकल डेसिडियस। डेसिडियस मतलब क्या होते हैं, ऐसे पेड़ जिनके पत्ते धूप काले में क्या होता है, झड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि वाटर ज़्यादा नहीं होता, उनको वाटर बचाने के लिए वो क्या करते हैं, अपने लीव्स को सेड कर देते हैं, मतलब पत्तों को गिरा देते हैं। तो इनको कहते हैं आपका डेसिडियस। तो ट्रॉपिकल डेसिडियस से लेकर टुंड्रा तक का सक्सेशन कहाँ देखने मिलेगा हमें, नंदा देवी में मिलेगा, कांचनजंगा में मिलेगा, नेउरा वैली में मिलेगा और दियांग दिबांग में मिलेगा। जो हमारे नामदफा में है, जो कि आपका अरुणाचल प्रदेश में है, उसमें देखने को मिलेगा हमें tropical evergreen, tropical evergreen to tundra succession. ठीक है, तो इनका भी लोकेशन जान लेते हैं कि ये चीज़ें कहाँ पे है। तो ये जो आप देख रहे हो, ठीक है, तो ये है आपका सिक्किम, सिक्किम वाला रीजन, और यहाँ पे देखो आप, आपको मिलेगा, यार क्लियर नहीं दिख रहा नहीं क्या आप लोगों को,
पूर्ण दिवाळी.
तो मैं बता देता हूँ, ये जो रीजन है ना आपका, ये सिक्किम में है और ये है आपका कांचनजंगा, ठीक है। तो आपके लिए क्वेश्चन की कां आपके सिक्किम से कौन से कौन से कंट्री की बॉर्डर शेयर होते हैं, तो इस साइड है आपका नेपाल, इस साइड है आपका चाइना और इस साइड से टच हो रहा है आपका भूटान। तो तीन कंट्री सिक्किम के साथ बाउंड्री शेयर करती है, ठीक है। फिर है आपकी नंदा देवी बायोस्फीयर जो कि है उत्तराखंड में। तो ये जो पूरा एरिया है ये है आपका नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व का, ठीक है, पक्का। फिर है आपका कांचनजंगा तो देख लिया, हाँ आपकी नेवरा वैली, नेवरा वैली है वेस्ट बंगाल में। ये जो लाइन दिख रही है आपको ये अलग होती है सिक्किम और वेस्ट बंगाल से, और वेस्ट बंगाल में आपकी नेवरा वैली ये वाला रीजन, ठीक है। नेवरा वैली देख लिया। अभी देख लेते हैं आपका नामडाफा। तो नामडाफा कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में। ये देखिए नामडाफा, इधर इस साइड है आपका म्यांमार, ठीक है। तो ये हमने देख लिया आपका नामडाफा, आपकी नेवरा वैली, कांचनजंगा और नंदा देवी। अ, शायद आज के लिए इतना ही। अ, कल देखेंगे फिर इसके बाद के जो टॉपिक है वो हम कल देख लेंगे। Hope you guys like the video. मिलते हैं अगले वीडियो में।